अमारे साथ बाजार पर अपनी राय, शेक्तर और शेर पर अपनी राय देने के लिए होंगे प्रोफिट मार्ट सिक्यूरिटीज के अभिनाज गुरक्षिकर और साथी मेरी पूरी रिशर्च टीम भी तयार है हमारे खास मेहमान भी जोड़ चुके हैं अभिनाश गुरक्षकर साहब अभिनाश जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका टी-स के जो नतीजे आये हैं इस पर आपका व्यू क्या है आप किस तरह से देख रहे हैं इस नतीजे को मुझे लग रहा है कि नतीजे इन लाइन है आइटिंक एक्सपेक्टेशन है थी कि जो डॉलर गाइडन्स होगी वो थोड़ी सी कमजोर रहेगी और सबसे बड़ी बाद मार्जिन्स उन्होंने 25% मैंटेन किये हमको लग रहे है कि हाला कि आगे की जो वार्टर है कम से कम एक द हुझे लग रहे है कि margin के front पर company confident है कि margin का range उन्होंने दिया है हमको लग रहे है कि markets definitely इस नतीजों को बिल्कुल इन्हों एकदम negative नहीं देखेगी क्योंकि dividend भी इन्होंने काफी अच्छा दिया है और ओर आने वाले दिनों में BFSI sector से यह कितना growth momentum achieve करेंगे यह काफी Important रहेगा क्योंकि management की commentary आभी भी काफी कॉशिस थी और हमको लग रहा है कि यहां से definitely stock में ऐसा कोई बड़ा री रेटिंग नहीं आएगा लेकिन गिरने की चांसे काफी कम है तो यह नतीजे सीन लाइन है मुझे लग रहा है मार्केट इसको नीट्रल या जादा से जादा इनों एक पॉजिटिव कर सेंटिमेंट के पॉइंट आव यू से देखेंगे कोई बड़ी गिरावट कल के सत्र में नहीं लग रहा है कि स्टॉक में देखने को मिले तो कल आपको कोई बड़ी गिरावट इस स्टॉक में देखने को आप नहीं देख रहे हैं ठीक है लेकिन अविनाश जी आज के बादार पर आपका विव लेना चाहें मुझे लग रहा है कि मार्केट्स उमीद कर रहा है कि एप्रिल 20 के बाद जो भी अनॉंस्मेंट्स गौर्वर्मेंट के साइट से आएंगे डेफिनेटली गौर्मेंट्स चिंतित है कि जो लाइवलिवेट के लिए जो सेक्टर्स है उनको शुरू करना है और यहां से कौन स इस महीने में आने की possibility है तो definitely negative news जो अभी तगा रहा था उसको markets काफी you know negative news से देखा है तो अभी शायद markets थोड़ा सा एक bottom बना सकता है ठीक है तो आप करें कि अब market थोड़ा सा bottom बना सकता है तो जब bottom बनाएगा market तो अब अभीनाश जी मेरा आपसे आगला सवाल यह होगा कि कल के कारोबार के लिए, मैं आपसे दो चीज़ें जानना चाहूंगा, एक तो यह कि कल के कारोबार के लिए आपकी इंटरडे पिक क्या होगी, और जो थोड़ा सा पोजिशनल व्यू रखते हैं ट्रेट के लिहाज से, उनके लिए आप कौन सा शेयर रिकमेंट करेंगे, मत लगते हैं तक पॉजिशनल के पॉट ऑब यू से हमको लग रहे हैं कि जो प्रावेट चेक्टर बैंक से जैसे की आएचिस इचिए बैंक है, अच्छा पोजिशनल मोव मिल सकता है, इंटावी इस आपको लग रहे हैं कि इनसो चालीज का जो रेट है, नियर टर्म में तो एसेट कॉलिटी का जो स्ट्रेस है प्लस जो लोन बुक की ग्रोथ है प्लस जो डाइसिपाइड इंकम स्ट्रीम्स है यह सारे उनके प्रिजनेस की होल्डिंग कंपनी है तो यहां पर करीवन चार सो रुपए का टागेट प्रैस पॉसिबल है तो इसको डेफिनेटली अच्छ अभिनाज जी आपको क्या लगता है क्या अभी आईटी के शेयर आईटी सेक्टर दवाब में ही रहेंगे या कहीं से कोई उमीद दिख रही है आपको रिकवरी की कि आने वाले के लिए थोड़ा सा सेनारियो आईटी कंपनीज के लिए जरूर सॉफ्ट रहेगा क्योंकि जिस प्रकार का करोना वाइरस का इंपक्ट लोबली हो चुका है इनके सारे जो कस्टमर्स है वो ज्यादा तर यूएस और यूरोप में है और इसलिए शायद फर्स् गिरावट आएगी ऐसा नहीं लग रहा है इसका कारण यह कि यह सारी कैश रिच कंपनीज है इनके कैश भी काफी मजबूत है तो इनके पास काफी ऐसी सस्टेनविलिटी के यूण वेपन्स है जो टिपिकली यह यह ऐसे खराब टाइम पर यह यूज कर सकते हो और हमको नह यह रहा है आपकी आई-टी सेक्टर पर अभिनाश जी मैं आपसे समझना चाहूंगा आपने पोजिश्चनल ट्रेड बता दिया है लेकिन अगर लॉंग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने का प्लान हो तब कहां पर निवेस्ट करना चाहिए अगर किसी को इस लेवल पर भी खरीदना है तो हमको लग रहा है अच्छा रिस्क रिवाड बन सकते हैं और करीवन साल देड़ साल में आपको एक अच्छा अपसाइड मिलेगा तो यहां पर डेफिनिटली कोई भी डिक्लाइन भी आती है इसको करेंना चाहिए आप करेंगे भारती एरटेल लॉंग टर्म के लिए एक पसंदीदा इन्वेस्टमेंट